So guys, BTS के सबसे यंगर मेंबर यानी कि jungkook या हम कह ले गोल्डन मैकनी ने अपने ग्रेजुएशन को कंप्लीट कर लिए है। एंड इतना ही नहीं, उन्होंने आर्मीज को एक लवली सा मैसेज भी दिए हैं। एंड गाइस, graduation कंप्लीट करने के साथ ना jungkook ने एक टाइटल भी अचीव किए हैं। सो क्या है वो, ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखना। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए एंड बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो वो सबसे पहले आपके पास ही पहुंचे। आप हमें इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सो यस, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि jungkook ने अपने ग्रेजुएशन को कंप्लीट कर लिए है, तो आप मुझे सबसे पहले ये बताओ गाइस कि आप कौन से स्टैंडर्ड में हो एंड क्या आपके एग्ज़ाम हो चुके हैं या आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं। अगर आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं तो best of luck. So guys, मैं आपको बता दूं कि ग्लोबल साइबर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने के बाद jungkook ने अपने नाम के साथ एक और खिताब को ज्वाइन करवा लिए हैं। गोल्डन मैकनी तो थे ही jungkook, अब वो ग्रेजुएट भी हो गए। वेल, जैसा मैंने आपको बताया कि jungkook को जब ये ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट मिला तो jungkook ने एक वीडियो शेयर किया अपने आर्मीज के साथ। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या आपने उस वीडियो को देखे हो। उस वीडियो में jungkook ने बताया कि उनके बिजी शेड्यूल की वजह से वो ग्रेजुएशन सेरेमनी अटेंड नहीं कर पाए। एंड जैसे ही ये बात आर्मीज के बीच में आई, आर्मीज ने jungkook के नाम को बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में ला दिया। आप ट्विटर पे जहाँ पे भी देखोगे आपको jungkook का नाम ही इस समय दिखाई देगा। एंड आर्मीज ने दिल से विशेष किए jungkook को। एंड गाइस, मैंने जैसा आपको पहले भी बताया है कि jungkook ने ग्रेजुएशन के साथ साथ एक और खिताब को अपने नाम किया है, एक और उपाधि उन्होंने जीता है। वेल, मैं आपको बता दूं कि जो हमारे 24 साल के jungkook हैं, उन्होंने एंटरटेनमेंट विभाग से ग्लोबल यूनिवर्सिटी से अपने ग्रेजुएशन को कंप्लीट किए हैं एंड साथ ही साथ उन्होंने the president award की भी उपाधि को जीता है। यस, सो गाइस, मैं आपको बता दूं कि jungkook ने वीडियो के माध्यम से ये अपने आर्मीज को मैसेज पहुंचाया कि ग्रेजुएशन होने के बाद वो कितने ज़्यादा इमोशनल हो गए हैं। लोग कहते हैं कि ग्रेजुएशन कंप्लीट होता है तो किसी भी इंसान की एक न्यू बिगनिंग या एंडिंग भी होती है, because आप जिस कॉलेज या जिस स्कूल में हो तो वहाँ से मतलब आपका एंडिंग हो जाता है, लाइक अब आप वहाँ पे नहीं जा सकते हो, लेकिन ये आपके लाइफ की बिगनिंग भी होती है। सो jungkook ने आगे बोला कि इस चीज़ को सोच के मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड एंड बहुत ही ज़्यादा इमोशनल भी हूँ सेम टाइम पे, लाइक एक ही साथ उनमें एक्साइटमेंट भी है एंड वो इमोशनल भी है। मुझे लगता है कि लर्निंग एक फ़न है, लाइक हमें फ़नी वे में लर्न करना चाहिए।
एंड जब हम कुछ नया सीखते हैं तो उसमें बहुत मजा आता है। आगे jungkook ने बताया कि फ्यूचर में और भी अच्छा करने वाले हैं अपने आर्मीज के लिए। वेल गाइस, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching this video. आप bts hindi वाले चैनल पे भी जाके देख लेना। Bye bye, take care.